नमस्कार, मैं हूं आकांक्षा गुप्ता और आप देख रहे हैं प्रदेश बुलेटिन, जिसमें हम आपको बताएंगे हमारे प्रदेश की तमाम बड़ी खबरें। तो चलिए रुख करते हैं आज की खबरों की ओर।
प्रतिवर्षानुसार इस वर्ष भी भादौ माह के दूसरे सोमवार पर भव्य कलश यात्रा निकाली गई। सुबह शिप्रा नदी तट पर पूजन अर्चन कर कलश में जल भर कर यात्रा की शुरुआत की गई। कांवड़ियों का कारवां नगर में निकला तो पूरा नगर शिव में हो गया। कांवड़ यात्रा में शिव बारात, डीजे एवं आकर्षक कांवड़ लिए चल रहे थे। Ashoknagar के गौरव हर्षित शर्मा सोमवार को लेफ्टिनेंट बनने के बाद जब Ashoknagar लौटे तो हर्षित का शहर में जगह जगह भव्य स्वागत किया गया। हर्षित खुली गाड़ी में अपने पिता शैलेंद्र शर्मा सहित अन्य परिवारजनों के साथ जब शहर में निकले तो लोगों ने लेफ्टिनेंट हर्षित और उनके पिता का फूल मालाएं पहनाकर और पुष्प वर्षा कर स्वागत किया। सोमवार को कपास फसल खरीदी का श्री गणेश हुआ। सुबह 10 बजे विधायक रवि जोशी, पूर्व राज्य मंत्री बालकृष्ण पाटीदार ने मंडी सचिव और व्यापारियों की मौजूदगी में पूजन अर्चन कर नीलामी की शुरुआत की। पहला वाहन 6,481 रुपए बिकने के बाद 5,550 रुपए बोली लगने पर किसान आक्रोशित हो गए। किसानों ने भावों को लेकर नाराजगी जताते हुए नारेबाजी शुरू कर दी। हंगामा बढ़ता देख व्यापारी नीलामी बंद कर मंडी सचिव कक्ष में जा बैठे, जिसके बाद किसान भी मंडी सचिव कार्यालय के बाहर पहुंच गए। गुस्साए किसानों ने मंडी सचिव कार्यालय के बाहर जमकर हंगामा किया और मुख्यमंत्री हाय हाय, कृषि मंत्री हाय हाय के नारे लगाए। सचिव ने समझाइश का प्रयास किया, लेकिन किसान 8 से 10 हजार रुपए बोली लगाने की मांग पर अड़ गए। कार्यालय के बाहर धरना शुरू कर दिया।
आज के लिए इतना ही। ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए mradubhashi Pradesh.